मैं आप सब को पढ़ाम करता हूँ और आप सब का जिन्वा ज़ाए रहा हूँ केजिन निर्टु का, देश निर्टु का, समुल्चिर मनिच का मैं दे इसे छोटे से कारेकरता को हमारे सभी मित्रों ने मिलकर कर आपके मार्दर सिंग में जो जवाब दरी दिया तपी आप सब का प्रेम आपका अश्रवाद सयोग मिलेगा, तो मिश्चित रूप से मैं कोशिस करूँगा, एक बार खिराम साब का अभार धन्यवाद तो शिवराज सिंग चोहान, जोते डरेते सिंधिया, नरेंदर सिंग तोमर, कैलाश विजय वरगिया, प्रलाद पटेल, वीडी शिर्मा, ये वो बड़े नाम थे, वो बड़े नाम थे जो इस रेस में आगे बढ़ रहे थे, लेकिन अब मोहन यादव पर मोहर लग चुकी है, हमारे वरष्ट सयोगी अमिताब सिना जी हमारे साथ बने हुए है, अमिताब सिना जी इन दगजों के बीच में, डॉक्तर मोहन यादव के नाम का सामने आना, हम चाहेंगे कि आज पूरा देश ये समझे आप से, कि आखर इसी नाम के जरिए, वो सर्प्राइज क्यों सा होता है, तो किसी भी राज में आपने देखा होगा कोई भी विधायक हो, सांसाद हो, जो चुनाओ जीत कराया हो, कोई भी गेस नहीं कर रहा था, जिसका नाम चलता है, वो नाम हमेशा पीछे चला जाता है, हाशीय पर चला जाता है, तो मुझे लगता है, एक सोच समझ कर यहाँ फैसला और मैंने पहले भी का एक जातिगत समिकरन बनाने की कोशिश की गई है, उन इलाकों को प्रतनी दित्व देने की कोशिश की गई है, जो पिछड़ गये थे, यहाँ बीजेपी ने इस बार उमीद से भी ज्यादा बेहतर परदरशन किया हो, रिवा इलाके से अगर राजंदर शुकला जीत कराते हैं, अगर 2030 से लगातार ML हैं, उस इलाके को प्रतनी दित्व मिला है, रिवा से कहते हैं कि एक मंत्री तक नहीं था अभी तक किसी क्याबिनेट में शिवरा सिंग की सरकार में पिछले 20 साल से, रिवा से पहली बार अगर बन रहा है, तो कमिनिटी से आते हैं, महन यादव खुद एक OBC कास से आते हैं, तो और लंबा अनुभव भी है, 2013 से लेकर अब तक विधाय की कानुभव भी है, तो मुझे लगता है प्रधान मंत्री जो आने वाले दिनों के लिए अपनी एक नई टीम तियार कर रहा है, और महन यादव की हैं, अगर उनके ट्वीटर फॉलोर भी देखे जाएं, तो उनकी संख्या भी लाखों में है, तो मुझे लगता है कि मोहन यादव जीप पर अगर उन्होंने दाव लगाया है, तो समझकर लगाया होगा, जीतने के बाद इसलिए 3-4 दिनों की देरी भरही हुई हो, लेकिन इसका असर जो पडोसी राजे हैं, उन पर जरूर होगा, और जो बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जो मध्यपरदेश और उत्रपरदेश की सीमा से लगते हैं, उस पर इसका जरूर फाइदा होगा, उन राजियों को अब कैबिनेट जो बनेगी, उसमें उन तमाम ज किसी की बात है, संगल भी बहुत है, उनी से चरासी से ततत काम किया है भाती जंता पैटी का और विध्याती परिशत से विध्याता अ मैं जाल गई यार वह को, वह को अ राज्या है, वह अ मधाया आपका, आपका नाम बाताई इसका अपनम, पोनम जांजी आदू बातू, किसा लग रहा है आपको कितने खुशी लग रही है अभी 120 मुख्य मंतर बन गए तो आपको किसा लग रहा है किसा लग रहा है किसा लग रहा है किसा लग रहा है कि मुख्य मंतरी बन गए तो आपको कैसा लग रहा है तो देखे इन तस्वीरों के जरी आप समझे कि परिवार में कितनी ज्यादा खुशी हो रही है क्योंकि परिवार का सदब से अब मध्य प्रदेश के किसी एक इक इलाके की जिम्मेदारी नहीं बलकि अब पूरे मध्य प्रदेश की कमान अपने हाथ में ले रहे हैं यानि कि वो प्रदेश जिसे बिमारू राज्जे से बाहर निकाल कर विकास की रहा में मुख्य मंतरी शिवरास सिंग जोहान ने पहुंचाया था अपने पूरे साड़े सतरा साल के कारेकाल के दौरान अब वो राज्य आगे दो कदम चार कदम बढ़ेगा डौक्टर मोहन यादव के जरिये क्योंकि अब मुख्य मंतरी उन्हें बना दिया गया है अमिताब सिना जी हमारे साथ बने हुए हैं अमिताब जी मध्य प्रदेश में बीजेपी को 163 सीटे यहाँ पर मिली हर किसी ने चौका भी दिया, समझा भी दिया कि बीजेपी जो दावे करती है उससे आगे भी बढ़ जाती है लेकिन डौक्टर मोहन यादव को यहाँ पर जो चुना गया है क्या और खास वज़े मानते हैं एक राजनीती के लिहाँ से देखे तो क्या पुईवा चहरा भी उन्हें मान है ही हमे लेकिन सबसे बड़ी बात यह होती आलाकामान का फैसला अगर प्रधान मंत्री मोधी ने इन पर दाव लगाया है तो सोच समझकर ही लगाया होगा मैंने पहले भी बोला चाहे इसमें जाती है समीकरण हो चाहे भवीशी के लिए अपनी लीडर्शिप तयार करना हो या फिर बीस साल से जो इस्टैब्लिश्ट लीडर्शिप जो चली आ रही थी अगर नरेंज सिंग तोमर को स्पीकर बनाया जाता है तो इसका मतलब यह है क पांच साल तक यही रहेंगे जो उनकी लोकसभा सीथ है उस पर फ्रेश चेहरे को दाव मिलेगा जो भी सांसद यहां से जीत कर गये थे चाहे फगंसिक गुलस्ते हो चाहे राकेश कुमार सिंग हो राकेश राकेश सिंग जी भले ही अपने विदान सभा चुनाव जीत गया कि महाकोशल इलाके से एक जगह मिले एक मंत्राले में लेकिन ऐसी चीजों को प्रेडिक्ट करना कम से कम प्रधान मंत्री मोधी के कारेकाल में बहुत ही दुशकर कारे है एक element of surprise होता है उनके इन फैसलों में लेकिन इस element of surprise का फाइदा पार्टी को होता है क्योंकि इसका फा इसका पूरा का पूरा संदेश पूरे नौर्थ हिंदी बिल्ट में जरूर जाता है इसलिए राजस्तान में आप किसी surprise की ही उमीद का surprise का ही इंदजार करें लेकिन जिसके साथ एक दलित उपमुख्य मंतरी भी है और कास्ट कॉमिनेशन का पूरा का पूरा खायल पूरे के पूरे मंतरी मंदल में रखा जाएगा तो element of surprise था भी कोई गेस नहीं कर पाया लेकिन प्रधान मतरी जो अपनी नई टीम आने वाले दिनों में अगले पाच्छे सालों के तयार करना चाहते हैं मोहन यादव को उस पे अब खरा उतरना होगा यह उनकी होगी जो डबल इंजन की सरकार इसमें मोहन यादव कितनी जो बड़े वो तमाम दिगज नाम लगाता रेस में आगे चल रहे थे चाहे प्रलाद पटेल चाहे खुद शिवरा सिंग चोहान जो तरह देसंधिया नरेंदर सिंग तोमर यह नाम चल रहे थी आपको लगता है इनकी भी स्वीकृति रही होगी डॉक्टर मोहन यादव के नाम पर क्योंकि प्रवेक्षक गए थे उन्होंने इंप्लिमेंट कर दिया है अब पूरी पार्टी को साथ होकर चलना है प्रधान मंत्री ने तीनों राजियों में जीत के बाद बीजेपी ऑफिस कारेले जाकर एक ही लाइन कही थी कि हमें इस मोमेंटम को बनाए रखना है हमारे जीत के मोम प्रवेक्षण तो मुझे लगता है कि अगर यह पीम उनको एक जटका दे चुके हैं मोमेंटम बनाये रखने की बात कर चुके हैं जातिया समीकरन बनाकर वहां पर एक नित्वत दे चुके हैं वही ट्राइबल लीडर्शिप शत्यजगड में दे चुके हैं मुझे लगता पर अमिताब जी यही था क्योंकि अब आगे है साल दो हजार चौबीस वो साल उसके वो महीने जहां पर जो नतीजे अभी आए सामने